Adding Functionalities Using Modules पर इस फोकन टोटोरियल में आपका स्वागत है। इस टोटोरियल में हम मोडियूल से परिजित होंगे। हम Book Module और Forum Module के बारे में सीखेंगे। इस टोटोरियल को रेकॉड करने के लिए मैं अपयोग कर रही हूँ। Ubuntu Linux Operating System, Drupal 8 और Firefox Web Browser. आप अपने पसंद का कोई भी Web Browser उपयोग कर सकते हैं। Modules और Themes Drupal Website में फीचर को विस्तार करने या जोडने के प्रात्मिक तरीके हैं। Drupal एक पूर्ण Content Management System प्रदान करता है। लेकिन कभी-कभी हमें अधिक की जरूरत होती है। और यहीं Modules काम आते हैं। Modules हमारी Drupal Website में फीचर्स जोडते हैं। Drupal में यहां तीन प्रकार के Modules हैं। यहां Core Modules हैं। यह वे Modules हैं जो Default Robe से Drupal में आते हैं। उन्हें Off किया जा सकता है। लेकिन FTP का उपयोग करके Website के Core Area में कभी न जाएं। और इन Modules को हटाएं। उन्हें फिर से Reinstall किया जाएगा जब भी हम Drupal को Update करेंगे। यह Core Modules Drupal के बुनियादी कारेशमता के लिए बने हैं। फिर यहां Contributed Modules हैं। हमने पहले से ही एक Install किया है। हमने पहले ही Develop इंस्टॉल किया है। Contributed Module बह Module है जो समुधाय में किसी के लिए योगदान देता है। और यह Drupal.org पर उपलब्द है। अंतिम प्रकार का Module, Custom Module है। यह है जहां हमारे पास कुछ विशिष्ट कारेशमता है जिनकी हमें अपने प्रोजेक्ट में जरूरत है। यह Module उपलब्द नहीं है और कोई भी इस जगह इसके बारे में नहीं सोचता है। लेकिन जाहिर है कि हम इसे अपने लिए बना रहे हैं या हमारे लिए यह बनाने के लिए हम किसी और को वुक्तान करते हैं। यहां Drupal के लिए कई भिन मोडियोल्स उपलब्द हैं। यहां Drupal.org पर हम देख सकते हैं कि यहां पहले से ही 32,458 मोडियोल्स हैं। मोडियोल्स कई कार्य करते हैं। एक मोडियोल कंटेंट टाइप में फील्ड जोड सकता है। अन्य मोडियोल हमारे पोर्ण वेबसाइट के लिए पूरा वोटिंग सिस्टम जोड सकता है। लेकिन हम केवल एक मोडियोल का उप्योग कर सकते हैं जो कि Drupal के वर्जन के साथ अनुकूल है। और इसलिए हमें यहां Drupal.org slash project slash modules पर अपने modules को filter करने की जरूरत होगी। जब हम उन्हें filter करते हैं वे हमेशा popularity करम में सूची बद्ध हैं। पहले तीन यह चार पेजों में सबसे लोग प्रिये modules हैं। जिसका अर्थ है कि वे बहुत ही उप्योगी हैं और अक्सर वे बहुत ही मददगार रहे हैं। संशेप में modules, features जोडता है और यहां drupal.org पर कई modules हैं जो की मुफ्त में उप्लब्द हैं। अपनी website खोलें जिसे हमने पहले बनाया है, extend पर क्लिक करें और फिर नीचे स्क्रोल करें। यहां हमारे पास कुछ modules हैं, जो की डिफॉल्ट रूप से दुपल में आते हैं, लेकिन वे पहले से ही on नहीं हैं। Book module को enable करें। नीचे थोड़ा सा स्क्रोल करें और हमें forum module मिलेगा। उसे एक बार on करें। हम एक ही समय में दो अलग-अलग modules on कर सकते हैं। नीचे स्क्रोल करें और install पर क्लिक करें। Book module और forum module दो बहुत ही अलग-अलग प्रकार के modules हैं। लेकिन वे दोनों एकदम नए content types बनाते हैं और वे इसका विस्तार करके दुपल में अतिरिक्त functionality लाते हैं। Drupal modules बहुत अलग चीज़े करते हैं। भले ही वे सभी modules हैं। जब आप अपने site के लिए नए features जोड़ना चाहते हैं। जहां यह पूरी तरह से नया functionality है या अभी भी नया field type। आप Drupal core का विस्तार करने के लिए module जोड़ रहे हैं। अब structure और content types पर क्लिक करें। हम देख सकते हैं कि यहां दो नय content types हैं। book page और forum topic। content पर क्लिक करके book page content type को चेक करें। और फिर add content पर क्लिक करें। book page हमारी site पर chapters, navigations और blog के साथ book बनाता है। उसे हम अपने अनुसार कहीं भी ले जा सकते हैं। book page पर क्लिक करें। अब title में our drupal manual type करें। body में type करें। this is the beginning of our drupal manual। हमारी publication settings पर हमारे pass नया setting है। book outline पर क्लिक करें। और none को create a new book में बदलें। फिर save and publish पर क्लिक करें। यहां add child page नामक लिंक पर ध्यान दें। drupal.org में documentation पर क्लिक करें। अब जब हम understanding drupal पर क्लिक करते हैं। तो हम book module देख सकते हैं। यहां दाइं और navigation है। यहां page के अंद पर कुछ और navigation है। जो स्वताही उत्पन हुए है। by or links है। drupal concept पर क्लिक करें। हम book module का उप्योग करके अपने अनुसार complete और complex user guide या किसी भी प्रकार की book बना सकते हैं। अपनी website पर वापर जाएं। और add child page पर क्लिक करें। टाइटल में installing drupal टाइप करें। और body में this is where we explain how to install drupal टाइप करें। द्यान दें कि यह स्वता ही drupal manual में आ गया है जिसे हम बना रहे हैं। यह सिर्फ इसलिए क्योंकि हमने create book page पर क्लिक किया था। save and publish पर क्लिक करें। हम देख सकते हैं कि navigation हमारे लिए स्वता ही उत्पन हो गया है। अप पर क्लिक करें। यह हमें main level पर ले जाता है। याद करें मैंने पहले उलेक किया था कि वहां इसके साथ block उपलब्द है। structure और block layout पर क्लिक करें। और sidebar first में block पर जाएं, place block पर क्लिक करें। और हम देख सकते हैं कि हमारे पास book navigation menu है। place block पर क्लिक करें, फिर save block पर क्लिक करें। save blocks पर क्लिक करें और अपनी site पर जाएं। यहां हमारा Book Navigation और Drupal Manual और Installing Drupal है, यह समापती और जरूरत के हिसाब से विक्सित होगा जब हम नए Child Pages जोडते हैं। फिर से मैं आपको याद दिलाती हूँ, Drupal.org पर जाए, User Manual या Documentation के माध्यम से ब्राउज करें, जो ऐसा करने के लिए Book Module का उप्योग करता है। यह बहुत ही प्रभावशाली है, यदि यह उस तरह का Content है, जो आप अपनी साइट पर चाहते हैं, आप Title और Body तक सीमित नहीं हैं। Content टाइप में Fields जोड सकते हैं, जो की Book Module में आते हैं। यदि वेकसाइड में वस्तव में Forum होने से लाब है, तो फिर Forum Module वस्तव में मददगार है। Content पर क्लिक करें और फिर Add Content पर क्लिक करें। Forum Module वस्तव में Forum Topic नामक New Content टाइप बनाता है। यह Field Able है, जिसका मतलब है कि हम सिर्फ Title और Body तक ही सीमित नहीं है। Forum Topic पर क्लिक करें। Learning Drupal नामक Forum Topic प्रविष्ट करें। Forums में इसे General Discussion में रखें। फिर Body में, Hi, I am just learning Drupal, can someone help me प्रविष्ट करें। Save and Publish पर क्लिक करें। अब क्योंकि यह Forum Content टाइप में है। Comments में एक प्रतिकरिया जोड़ें। अब Comment जोडते हैं। Sure, I can help. You should just read everything at Drupal Will. और फिर Save पर क्लिक करें। चुकि हम Super User के रूप में Login हैं। इन्हें स्वताही मंदूरी दे दी है। यदि हम General Discussion पर क्लिक करते हैं। तो हमारे पास एक General Discussion है। Forum Topic 1 Comment के साथ Learning Drupal दर्शाता है। अब यदि हम Comment पर क्लिक करते हैं, तो हम comments जोड़ना जारी रख सकते हैं। इस तरीके से हम सभी प्रकार के forums बना सकते हैं। Forums पर क्लिक करें। आप यहां नया Forum Topic जोड़ने के लिए क्लिक कर सकते हैं। जोकि General Discussion में होगा। लेकिन Administrator के रूप में आपको इससे अलग आधिक forums जोड़ने चाहिए। अतहा इसे करते हैं। Structure पर क्लिक करें और फिर Forums पर क्लिक करें। यहां हम नया Forums और नया Containers जोड़ सकते हैं। यदि मैं Forum जोड़ना चाहती हूं तो मैं यह कर सकती हूं। और मैं उन्हें पुनहा व्यवस्तित कर सकती हूं जहां चाहती हूं। Content पर वापस जाएं और फिर Add Content और Forum Topic पर। अब मेरे पास इन्हें अन्य Forums में रखने का विकल्प है। इस तरह से हम अपने Drupal वेबसाइट पर Forum को व्यवस्तित कर सकते हैं। इसी के साथ हम टुटॉरियल के अंद में आ गए हैं। Sun Shape में इस टुटॉरियल में हमने Modules का परिचय, Book Module और Forum Module के बारे में सीखा। यह वीडियो AQUA और OS Training से लिया गया है और Spoken Tutorial Project IIT Bombay द्वारा संशोधित किया गया है। इस लिंक पर उपलब दे वीडियो Spoken Tutorial Project को सारांशित करता है। स्क्रपया इसी डाउनलोड करके देखें। Spoken Tutorial Project टीम कारेशालाओ का आयोचन करती है और प्रमाण पत्र देती है। आधिक जानकारी के लिए हमें लिखें। Spoken Tutorial Project NME ICT मानफ संसाधन विकास मंत्राले और NVLI संस्क्रती मंत्राले भारत सरकार द्वारानी दिवद्ध है। यह स्क्रेप्ट बिंदु पांडे द्वारा अनुवादे थै। IIT बॉंबे से मैश्रती आरे आपसे भी दालेती हूं। धन्यवाद।